अपनी सखीं को जो है, दानों से और कील महासों से कैसे बचा के रख सकते हैं, यानि कि एक्नी से, पिम्पल से कैसे बचा जा सकता है, ब्लाक हैट्स एं वाइट्स को कैसे वॉइट किया सकता है, तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम ऐसा जो अपना फेस फोज है वो रखें जो कि oil balancing हो जिस वकत आपकी skin का oil balance रहेगा तो ये issue नहीं आएगा कि sebum बन रहा है और वो किदर को जाए और कैसे जो है वो आपकी skin जो है वो ठीक रहे और उसके उपर दाने और pimples ना बने एक तो बहुत ज़रूरी है कि हम oil balancing formulas जो हैं जिनको यूज करने से आपकी skin dry नहीं होगी लेकिन आपके pores clog नहीं होगे इसमें मैं थोड़ा सापको explain करना चाहूंगी जैसे आप ये देखें ये आपका pore है इतर आपका pore है और ये उसकी opening है जो आपको face के ऊपर नजर आती है ये नीचे जो है वो इसका sack है इसका area है ये इसका घर है इसी घर के अंदर different कमरे हैं एक कमरे के अंदर hair follicle है जो के बाल बनाता है एक कमरे के अंदर sweat gland है जो के पसीना लेके आता है और एक कमरे के अंदर sebaceous glands है ये जिसको हम oil producing gland कहते हैं और वो oil बना रहा होता है या oil produce कर रहा होता है थीक है अब इस कमरे के अंदर जैसे ही कुछ चोप करेगा या जैसे ही इस कमरे के अंदर स्टफिंग जाएगी जैसे ऑल से भर जाएगा या आप ऊपर से कोई एसा मॉस्टिराइजर ऐसा संब्लॉक या ऐसा मेकड यूज करें जो कि oil waste हो और वो इसके अंदर pores के अंदर फस जाएगा तो बहुत जादा high chances हैं कि आपकी skin के उपर दाने बनेगे और इससे हमने बचना है इसलिए कोशिश ये करें कि ये area आपका बिल्कुल साफ रहे तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी skin के उपर ऐसी चीजों को avoid करें लगाना जो के oil को produce करने में help करती है या फिर आपके pore को clog कर सकती है यानि कि pore के अंदर फस सकती है pore के अंदर ये फसे का या कोई भी चीज फसे की तो आप देखेंगे कि दाने जरूर बनेंगे और blackheads और whiteheads भी बन जाएंगे